नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश एनएचएम के through सीएचओ community health officers की पोस्ट के लिए वैकेंसीज आप पर रिलीज़ की गई थी। कुल मिला के 3800 पदों पर सरकारी भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था। दोस्तों, इसके बाद अभी हाल ही में इसी भर्ती से संबंधित अपडेट आप लोगों को प्रोवाइड कराया गया। जैसा कि आपको मालूम भी होगा कि दो अलग-अलग लिस्ट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको दे दी गई। दोनों लिस्ट में जो कैंडिडेट्स के नाम थे सभी को बोला गया कि आपको CHOICE FILLING करनी होगी। आप लोग जो है CHOICE FILLING करेंगे, अपने अपने सब हेल्थ सेंटर्स आप लोग जो है चुनेंगे। और दोस्तों, दोनों लिस्ट में जितने भी कैंडिडेट्स थे, एक समय आप लोगों को दिया गया था CHOICE FILLING के लिए कि आप लोग 20 अक्टूबर 2022 इस डेट तक आप लोग जो है अपनी अपनी CHOICE FILLING कंप्लीट कर लें, सब हेल्थ सेंटर्स की प्रेफरेंस आप लोग प्रोवाइड करा दें। अब दोस्तों एक और इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पे ऐड कर दी गई और बताना चाहता हूँ जो लिस्ट पहली इसमें जो शामिल की गई थी इसमें संशोधन किया जा रहा, मीन्स रिवाइज कर दी गई है और कैंडिडेट्स के नाम लिस्ट में शामिल कर दिए गए। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जो लिस्ट पहले शामिल हुई थी पहले नंबर की, इसमें पहले कितने कैंडिडेट थे और रिवाइज संशोधन के बाद अब यहाँ पे टोटल कितने कैंडिडेट हो गए। तो ये पहले अपडेट आपको प्रोवाइड करा जा रहा। साथ ही साथ आप लोगों को बताना चाहता हूँ अब जो है LAST DATE भी एक्सटेंड कर दी गई है और LAST DATE को आगे बढ़ाया जा रहा है। तो दोस्तों पूरी जानकारी प्रूफ के साथ मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और MP NHM CHO कोई भी जानकारी ना छूटे पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप क्लिक करें। MP NHM CHO हर इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहे। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों देखिए ये सैम्स का ऑफिशियल पोर्टल है, SAMS dot co dot in. तीन हज़ार आठ सौ सी एच ओ वैकेंसी की जानकारी इसमें आप लोगों को यहाँ पोर्टल पे मिलेगी। सबसे पहला जो अपडेट अभी हाल ही में जो संशोधित यहाँ पे किया गया, देखिए लिखा है REVISED LIST OF CANDIDATE। तो दोस्तों देखिए पहले जो है लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स दिया गया था, अब लेकिन जो है दोस्तों रिवाइज्ड इसको कर दिया गया, मीन्स संशोधित इसको किया जा रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों लिस्ट को मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये सभी कैंडिडेट्स के नाम इसमें शामिल हैं। ये रिवाइज्ड है, संशोधित लिस्ट यहाँ पे जारी हुई है। सेम टू सेम वही इन्फॉर्मेशन है, आपका एप्लीकेशन आईडी, आपका रोल नंबर, आपका नाम, आपके पिता या फिर पति का नाम, आपका जेंडर, आपकी कैटेगरी और सभी कैंडिडेट को बोला जा रहा है कि आपको CHOICE FILLING करनी है। तो दोस्तों देखिए अब इसमें कितने कैंडिडेट के नाम हैं, तो देख पा रहे हैं 190 अब इस कैंडिडेट के नाम इसमें यहाँ पे शामिल कर दिए गए। टोटल जो है 190 कैंडिडेट की ये लिस्ट यहाँ पे रहने वाली है। दोस्तों रिवाइज करने से पहले जो लिस्ट जारी हुई थी उसमें 175 कैंडिडेट के नाम थे, लेकिन दोस्तों अब संशोधन के बाद कैंडिडेट्स के नाम इसमें और बढ़ा दिए गए। अब जो है टोटल 190 कैंडिडेट को CHOICE FILLING के लिए बोला जा रहा है इस लिस्ट के हिसाब से।
इसके बाद जानकारी दे दी गई तो 139 से 175 जो सीरियल नंबर के जो कैंडिडेट हैं, आपका जो ज्वाइनिंग की जो प्रोसेस है एनएचएम ऑफिस भोपाल मध्य प्रदेश में यहाँ पे होगी और फाइनल जो आपकी ज्वाइनिंग है डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के बाद आपको ज्वाइन कराया जाएगा। तो दोस्तों ये तो थी पहली लिस्ट जिसमें संशोधन यहाँ पे किया गया। वापस से मैं आपको वेबसाइट की ओर ले चलता हूँ। तो वापस से हम लोग वेबसाइट की ओर यहाँ पे आ चुके हैं और आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं दूसरी लिस्ट एज it is वैसे की वैसे यहाँ पे रहेगी। दोनों में से किसी भी लिस्ट में यदि आपका नाम शामिल है तो दोस्तों आप लोगों को CHOICE FILLING कंपलसरी आपको करना होगा। और काफ़ी कैंडिडेट को दोस्तों दिक्कत क्या आ रही है कि मोबाइल नंबर पे जो भी उनका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है कि ओटीपी उन कैंडिडेट्स को नहीं पहुंच रहा है। तो इस चीज़ को भी लेकर हम लोग यहाँ पे थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो के एंड में ये जानकारी आपको मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों देखिए CHOICE FILLING अब आपको करनी है यदि आपका नाम लिस्ट में शामिल है तो इसके लिए LAST DATE देखिए बढ़ा दी गई है। The last date for providing the location is twenty first of October twenty twenty two six P M. पहले दोस्तों जो है 20 अक्टूबर 2022 ये जो है आवेदन करने की मीन्स आप लोगों को सब हेल्थ सेंटर्स की CHOICE FILLING करने के लिए 20 अक्टूबर ये डेट आपको जो है प्रोवाइड कराई गई थी। अब जो है बढ़ा दी गई है, एक दिन का अतिरिक्त समय आप लोगों को दिया जा रहा। आप लोग 21 अक्टूबर शाम के 6 बजे तक आप लोग अपनी CHOICE FILLING कंप्लीट करके रख लें। CHOICE FILLING करने के लिए सेम टू सेम वही लिंक है और ये लिंक आपको यहाँ पे दे दी गई है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, आप लोगों को अपनी इन्फॉर्मेशन लॉगिन करनी होगी, एप्लीकेशन आईडी, आपका डेट ऑफ बर्थ, दोनों जानकारी प्रोवाइड करानी है और सबमिट कर देना है। CHOICE FILLING के लिए सारी जानकारी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। और 21 अक्टूबर 2022 इस डेट तक का आपको ध्यान रखना है, शाम के 6 बजे तक आप लोगों की CHOICE FILLING कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब दोस्तों देखिए CHOICE FILLING करने के लिए लास्ट में ओटीपी आप लोगों से पूछा जाता है, जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर बोला जाता है कि आपको ओटीपी दर्ज करना है, तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो है ओटीपी आ ही नहीं रहा है। तो दोस्तों देखिए इसका जो मेन कारण है ओटीपी क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि आपका जो मोबाइल है उसमें आप लोगों ने do not service एक यहाँ पे देखिए do not disturb service जो है आप लोगों ने एक्टिवेट कर रखी है। इस वजह से जो है ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ईजिली नहीं आ रहा है। और दोस्तों ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है, इससे पहले भी काफ़ी अलॉटमेंट आए हैं और काफ़ी बार CHOICE FILLING के लिए भी बोला गया है अलग-अलग recruitment में, चाहे MP CHO का हो, चाहे MP STAFF NURSE का हो, चाहे MP ANM का हो। तो do not disturb जो सर्विस है यदि आपके सिम पे ये एक्टिवेट है तो काफ़ी बार ओटीपी नहीं आता है कैंडिडेट्स के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। और दोस्तों ओटीपी के बिना जो है आपकी CHOICE FILLING भी कंप्लीट नहीं होती है।
और आप लोग चाहें तो गूगल पे सर्च कर लेना इस सर्विस के बारे में, आपको सारी जानकारी डिटेल में मिल जाएगी, इसका अर्थ यहाँ पे क्या होता है। तो दोस्तों देखिए, ऐसे ही एक कैंडिडेट ने उन्होंने मुझे बताया कि जो हेल्पलाइन नंबर जो दिया गया है इस पर उनने बात की और वहाँ पे फ़ोन उठाया गया। फ़ोन उठाने के बाद उनसे उनकी डिटेल ली गई, मीन्स उनका एप्लीकेशन आईडी जो था और जो भी उनकी डिटेल थी वो उनने प्रोवाइड कराई। फिर दोस्तों उन्हीं ने एक ओटीपी प्रोवाइड कराया और वो ओटीपी जो है 24 घंटे के लिए मान्य था। तो वो ओटीपी उन्हें हेल्पलाइन पे ही मिल गया और हेल्पलाइन के थ्रू ही उनकी CHOICE FILLING कंप्लीट हो गई। तो आप सभी लोग हेल्पलाइन में बात कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर आप सभी लोगों की मदद के लिए ही दिया गया है, आप सभी लोगों की हेल्प के लिए ही दिया गया है। और देखा गया है कि काफ़ी बार कैंडिडेट्स फ़ोन लगाते हैं, बार-बार फ़ोन लगाते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि वो रिस्पॉन्स नहीं करते हैं, फ़ोन नहीं उठाते हैं। तो ऐसे में जो है आपको कंटिन्यू फ़ोन करते रहना है, क्योंकि जो है आपके CHOICE FILLING का सवाल है, फिर इसके बाद आपके अलॉटमेंट का सवाल भी रहेगा। तो यदि आपका ओटीपी नहीं आ रहा है तो आप सभी लोग हेल्पलाइन में बात जरूर करें, ये इसका हेल्पलाइन नंबर रहेगा। और करीब करीब जो है आप लोग 10 बजे या फिर सुबह 11 बजे या फिर सुबह 12 बजे इस बीच आप लोग जो है फ़ोन लगाएं और थोड़ा आप लोग जो है कंटिन्यू फ़ोन लगाएंगे तो आपका फ़ोन वहाँ पर रिसीव किया जाएगा। आपकी जो भी समस्या है, आपका ओटीपी नहीं आ रहा आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, तो उसका भी समाधान आपको मिल जाएगा। तो ऐसी जानकारी कैंडिडेट द्वारा हमको यहाँ पे प्रोवाइड कराई गई और यही इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दे दी। बाकी ईमेल आईडी आप लोगों को दी गई, ईमेल आईडी का कोई भी पर्पस नहीं है। मैंने काफ़ी बार मेल भेजा है, एक भी मेल का रिप्लाई आज तक लौट के नहीं आया। तो हेल्पलाइन नंबर ही है, तो हेल्पलाइन नंबर पे आप सभी लोग जो है कांटेक्ट कर सकते हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं। तो ये अपडेट कैसा लगा ज़रूर बताएँ। अतिरिक्त एक दिन का समय और दिया जा रहा है, 21 अक्टूबर तक आप लोग जो है अपनी CHOICE FILLING कंप्लीट कर लें शाम के 6 बजे तक। सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर करें, कोई भी अपडेट ना छूटे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें, हर अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.